हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत करते हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैंने सारे टॉपिक्स तो आपको कवर करवा दिए थे, लेकिन एक से दो टॉपिक रह गए थे जो नहीं कवर करवा पाया था। तो मैंने सोचा दोस्तों आप लोग के लिए एक छोटी सी वीडियो बना दूं। वो टॉपिक्स हैं पोर्ट्स और उनके टाइप्स, जो कि लगातार दोस्तों एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। दूसरा जो टॉपिक है वो है एम एस एक्सेल और एम एस वर्ड के आइडेंटिफाइंग पार्ट्स, जैसे कि tool bar, menu bar, title bar और इनमें कौन कौन से फीचर्स हैं। इन सारे टॉपिक से दोस्तों लगातार तीन से चार सवाल पूछे जा रहे हैं। एक सवाल तीन नंबर का है तो दोस्तों मान के चलिए कि नौ से बारह नंबर के सवाल आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। अगर इतने नहीं तो मिनिमम तो आपको दोस्तों छः नंबर का सवाल तो ज़रूर देखने को मिलेगा यहाँ से। तो इसीलिए मैंने सोचा एक छोटी सी वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूँ। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम जान लेते हैं पोर्ट क्या होता है। दोस्तों पोर्ट एक ऐसा डिवाइस होता है जिनसे एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट होता है हमारे कंप्यूटर में। External devices are connected to a computer using cables and ports. जो एक्सटर्नल डिवाइसेज जैसे दोस्तों माउस हो गया, प्रिंटर हो गया, कीबोर्ड हो गया, यूएसबी पेन ड्राइव, ये सारी चीज़ें पोर्ट्स के जरिए ही कनेक्ट होती हैं हमारे कंप्यूटर में। पोर्ट्स आर स्लॉट्स, ये एक स्लॉट्स होते हैं दोस्तों मदरबोर्ड में, जो कि हमारे एक्सटर्नल डिवाइसेस को प्लग इन करने के लिए यूज़ किया जाता है। For example external device attach होते हैं, वो कौन कौन से हैं? Mouse, keyboard, monitor, microphone, speakers, ये सारी चीज़ें पोर्ट्स के जरिए कनेक्ट होती हैं हमारे कंप्यूटर में। आगे दोस्तों हम इनके टाइप्स देख लेते हैं। दोस्तों पोर्ट जो होते हैं अपने यूज़ के हिसाब से इनका साइज चेंज होता है, इनके पिन चेंज होती हैं दोस्तों। जैसे कि आपने पाइप देखा होगा, हमको ज़्यादा पानी चाहिए होता है तो हम मोटी पाइप यूज़ करते हैं ताकि फ्लो ऑफ वाटर ज़्यादा हो सके। अगर फ्लो ऑफ वाटर कम चाहिए, कम पानी चाहिए तो दोस्तों हम पतली पाइप यूज़ करते हैं। इसी हिसाब से पोर्ट्स भी डिवाइडेड होते हैं, इनकी टाइप्स होती हैं। जैसे कि अगर हमको हाई स्पीड चाहिए तो हम पैरेलल पोर्ट यूज़ करेंगे, कम स्पीड चाहिए सीरीज पोर्ट यूज़ करेंगे। तो ये सारी चीज़ें इन्हीं पे डिपेंड होती हैं। चलिए देखिए हम बात करते हैं तो चीज़ें समझ में आएंगी। पहले हम सीरियल पोर्ट की बात करते हैं। ये आप देख सकते हैं ये सीरियल पोर्ट का डायग्राम है दोस्तों। आप पिन गिन लीजिए, इसमें कितनी पिन है। एक पिन है, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच ऊपर है, चार नीचे है दोस्तों, नाइन पिन है इसमें। तो देखिए नाइन पिन होती है। पिन से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं कितने पिन कौन से पोर्ट में होता है। तो सीरीज पोर्ट में देखिए आप नौ पिन होता है। एक इसका दूसरा मॉडल बनाया गया था जिसमें पच्चीस पिन मॉडल बनाया गया था दोस्तों। ये किस लिए यूज़ होता है? ये एक्सटर्नल मॉडम, जो मॉडम्स होते हैं उनको कनेक्ट करने के लिए दोस्तों ये पोर्ट बनाया गया था। और ये ओल्डर कंप्यूटर के जो माउस होते थे दोस्तों उसके लिए भी ये बनाया गया है। ये बहुत पुरानी बातें हैं, अब इनका यूज़ नहीं किया जाता है। इनमें डाटा कितनी स्पीड से ट्रेवल करती है? 115 किलोबिट्स पर सेकेंड की स्पीड से इनमें डाटा ट्रेवल करता है। आगे दोस्तों हम पैरेलल पोर्ट की बात करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इससे क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपके सीजीएल एग्जाम में। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये पैरेलल पोर्ट है। इसको प्रिंटर पोर्ट भी कहा जाता है। ये किस लिए यूज़ किया जाता है? स्कैनर और प्रिंटर्स को कंप्यूटर में कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये देखिए, इसे प्रिंटर पोर्ट भी कहा जाता है। ये पच्चीस पिन मॉडल होता है। पिन मॉडल नहीं पूछा गया था, पूछा गया था कि प्रिंटर पोर्ट कौन सा होता है, तो पैरेलल पोर्ट होता है। अब अगर पूछा जाएगा तो दोस्तों पिन के बारे में पूछा जा सकता है कि कितने पिन मॉडल है, तो पच्चीस पिन होते हैं दोस्तों पैरेलल पोर्ट में।
उससे पहले दोस्तों कंप्यूटर SSC CGL के लिए बुक बनाई हमने। अगर आपको सारी चीज़ें डिटेल में देखनी हो, क्विक रिवीजन करना हो तो दोस्तों ये बुक परफेक्ट है। TOPICWISE नोट्स हैं इसमें, MCQs हैं, ढाई हज़ार प्लस क्वेश्चन है, तो काफ़ी एक घंटे में आप पूरी बुक रिवाइज कर सकते हैं दोस्तों। बहुत ही TOPICWISE चीज़ें दे रखी हैं, आप आसानी से इसमें समझ जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये बुक चाहिए हो तो काफ़ी चीप बुक है, आपको 30 से 40 रुपये में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं लिंक डाल दूंगा, वहां से आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए टॉपिक पर आते हैं दोस्तों। P S slash two port, P S two port आप इसको देख लीजिए दोस्तों, ये कैसा पोर्ट है, बहुत पुराने पोर्ट है दोस्तों पी एस टू पोर्ट। ये देखिए ये कीबोर्ड का पोर्ट है और ये माउस का पोर्ट है। पहले केबल्स हुआ करते थे कीबोर्ड माउस में, ऐसे होते थे, बट तो अब तो यूएसबी वाले आने लगे हैं, क्योंकि यूएसबी में दोस्तों स्पीड काफ़ी अच्छी रहती है, इनमें कम डाटा ट्रांसफ़र हो पाता था, तो इसलिए ये नहीं यूज़ होते हैं दोस्तों। ये used for old computer keyboards and mouse, also called as mouse port. दोस्तों अगर आपसे पूछ लिया जाए कि माउस पोर्ट कौन सा होता है, पूछा जरूर जाएगा दोस्तों, मुझे लग रहा है इससे टॉपिक जरूर आएगा। तो P S slash two port दोस्तों माउस पोर्ट कहा जाता है। एग्जाम में पूछा जाए तो आप गलती नहीं करेंगे। Most of the old computer provide two P S two ports each for the mouse and keyboard. जो पुराने कंप्यूटर होते थे उनमें ये दो पोर्ट्स जरूर होते थे। अगर आपने देखा हो, नहीं आपने देखा नहीं होगा क्योंकि बहुत पुराने में होते थे। उसके बाद दोस्तों यूएसबी आता है, आप सभी को पता है इसके बारे में, आजकल यही यूज़ किया जाता है। इसको you, universal serial बस कहा जाता है, यूएसबी पोर्ट कहा जाता है। सारी चीज़ें लगभग आजकल इसी से कनेक्ट होती हैं दोस्तों। आजकल प्रिंटर हो गया, स्कैनर हो गया, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क हो गई, सारे types of devices USB device से कनेक्ट होते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें स्पीड काफ़ी अच्छी रहती है। ये इंट्रोड्यूस हुआ था 1997 में, और दोस्तों सारे कंप्यूटर टू यूएसबी पोर्ट्स तो प्रोवाइड करते ही हैं, किसी किसी में ज़्यादा यूएसबी पोर्ट्स भी रहते हैं। और दोस्तों जो पोर्ट्स आप देखते हैं आपके लैपटॉप में या पीसी में होते हैं दोस्तों, उनका स्पीड भी अलग-अलग होता है। एक आपको हाई स्पीड पोर्ट दिया जाता है, एक थोड़ा सा उससे कम स्पीड पे दिया जाता है। इसमें डाटा देखिए मेगाबाइट्स में दोस्तों, वहाँ पर 115 किलो बिट्स थी, यहाँ पर देखिए मेगाबिट्स में है। डाटा 12 मेगाबिट्स पर सेकेंड की स्पीड से ट्रैवल करता है। USB compliant device can get power from USB port, power इनको यूएसबी पोर्ट से मिलती है दोस्तों। अब वीजीए से देखिए क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था, इसकी पिन पूछी गई थी, इसमें कितने पिन होते हैं। आप ये वीजीए केबल देख लीजिए और ये वीजीए कनेक्टर है, ये केबल होता है, ये आपके कंप्यूटर में दोस्तों रहता है। तो वीजीए पोर्ट क्या होता है, वीडियो ग्राफिक एरे होता है दोस्तों। ये हर इसमें होता है, टीवी में लगेगा, जिसमें ग्राफिक कार्ड्स होते हैं दोस्तों उसी में लगता है। Connects the monitor to a computer से वीडियो, वीडियो कार्ड। इसमें 15 होल्स होते हैं। यही पूछा गया था कि वीजीए में कितने पोर्ट होते हैं, तो दोस्तों 15 पोर्ट होते हैं, ये पूछा जा चुका है, तो अब नहीं पूछा जाएगा, जान लीजिए। लेकिन तो सिमिलर टू द सीरीज, ये सीरियल पोर्ट कनेक्टर की तरह ही होता है दोस्तों। आपने देखा था वहाँ पिन होती थी, बट यहाँ पर क्या होता है, यहाँ छेद होते हैं, वहाँ पिन होती थी, यहाँ होल्स होते हैं, बस यही अंतर है दोस्तों। पावर कनेक्टर क्या होते हैं? पावर कनेक्टर दोस्तों आपको सभी को पता है, तीन पिन प्लग होता है जिसमें पावर पावर कनेक्टर होता है दोस्तों। फायर वायर पोर्ट आप देख सकते हैं, ये दोस्तों फायर वायर पोर्ट है, आपको अगर दिख रहा हो ये फायर वायर पोर्ट है। ये लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा को बहुत ही हाई स्पीड से दोस्तों ट्रांसफ़र करता है। कनेक्ट ये दोस्तों जो आप आजकल जो यूट्यूबर्स होते हैं ज़्यादातर इसका इस्तेमाल करते हैं क्योंकि एच डी क्वालिटी वीडियो चाहिए रहती है, कैम रिकॉर्डर हो गया, वीडियो इक्विपमेंट कनेक्ट करने के लिए दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है क्योंकि हाई डेफिनेशन क्वालिटी चाहिए रहती है। इसमें आप देख सकते हैं कि चार हज़ार चार सौ से लेकर आठ सौ मेगा बिट्स पर सेकेंड तक ट्रैवल करती है दोस्तों इसमें डाटा। ये एप्पल द्वारा इन्वेंट किया गया है। अब दोस्तों इसमें देखिए कितने वेरिएंट हैं, फोर पिन फायर वायर है, छः पिन फायर वायर है और दोस्तों नौ पिन फायर वायर भी है। तो तीन वेरिएंट हैं दोस्तों इसके। पूछा भी जा सकता है कितने वेरिएंट हैं, तो तीन वेरिएंट है फायर वायर के। मॉडेम पोर्ट दोस्तों सभी को पता होगा, आपने मॉडेम पोर्ट देखा होगा, टेलीफोन के वायर्स होते थे इसी तरह। तो दोस्तों ये किस लिए होता है, ये पीसी मॉडेम को टेलीफोन नेटवर्क से कनेक्ट करने के लिए ये यूज़ किया जाता था, बट अब इनका यूज़ बहुत कम हो गया है। अब आगे चलते हैं दोस्तों, इथरनेट पोर्ट आपने देखा होगा, आपके घर में अगर वाईफाई लगा होगा तो आपको एक केबल मिली होगी जो कि इंसर्ट हो जाती है। ये इसलिए होता है दोस्तों हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए। आपके घर में वाईफाई लगा है बट दोस्तों उसकी स्पीड कम होगी। अभी आप ये कनेक्ट कर लीजिए इसको अपने लैपटॉप से, आपके में ये होल होगा लैपटॉप या पीसी में, आपको केबल भी मिली होगी, आप इसको और अपने राउटर से कनेक्ट कर लीजिए दोस्तों, आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी। तो दोस्तों connect is to network high speed internet, देखिए हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ये नेटवर्क केबल कनेक्ट करता है कंप्यूटर से। तो अब चलिए आगे दोस्तों हम बात करते हैं इसमें स्पीड कितनी होती है। इसमें 10 मेगाबाइट से 1000 मेगाबिट्स तक स्पीड ट्रैवल करती है। वो आपके नेटवर्क के बैंडविड्थ पे डिपेंड करता है, जितना आप रिचार्ज करवाएंगे, जितना आपको एम बी पी एस स्पीड होगी उस पर भी डिपेंड करता है। बट इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा हाई रहती है, आप जितना भी चाहें उतनी तेज़ नेटवर्क का यूज़ कर सकते हैं। गेम पोर्ट देखिए दोस्तों, गेम पोर्ट पूछ लिया जाए तो ये पंद्रह पिन का गेम पोर्ट होता है। ये जॉयस्टिक को कनेक्ट करने के लिए दोस्तों होता है, जॉयस्टिक को पीसी से कनेक्ट करता है, लेकिन अब ये यूएसबी से रिप्लेस हो चुका है। तो दोस्तों चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सॉकेट्स देख लीजिए, सॉकेट्स दोस्तों होता है, आपने देखा होगा गोल सा सॉकेट होता है, सभी को पता होगा, जो पिन अपने इंसर्ट करते हैं हेडफोन्स के, माइक्रोफोन के, वो सॉकेट्स कहलाते हैं। अब हम आइडेंटिफाइंग पार्ट्स पर आ जाते हैं दोस्तों। आइडेंटिफाइंग पार्ट्स क्या होते हैं, जैसे quick access tool bar. Quick access tool bar कहाँ होता है ये आपसे पूछा जाता है। तो दोस्तों ये जो होता है एकदम ऊपर के लेफ्ट कॉर्नर पे होता है स्क्रीन के।
Its objective is to show the most frequently used Excel commands. दोस्तों एक्सेल के जो सबसे ज़्यादा यूज़ करने जाने वाले कमांड होते हैं वो सबसे ऊपर लेफ्ट कॉर्नर में शो किए जाते हैं। आप इनको अपने आप से कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जो चीज़ आप वहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, जो आप ज़्यादा यूज़ करते हैं वो आप वहाँ पर ऐड भी कर सकते हैं। दोस्तों इसको मैं डायग्राम से दिखाऊंगा तो आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। दूसरा आता है फाइल टैब। दोस्तों पहले आपने देखा होगा जो एक्सेल 2007 था उसमें क्या होता था कि आपको एक बार बन के ऐसे आता था लोगो विंडोज़ का, बट अब उसको रिप्लेस कर दिया गया है। अब इसकी जगह पर इन्होंने फाइल का बटन दे दिया है, इसको कहते हैं फाइल टैब। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि बैक स्टेज व्यू चेक करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, सेव करने के लिए, क्रिएट करने के लिए, फाइल से रिलेटेड जितने भी ऑपरेशंस होते हैं उनको करने के लिए फाइल टैब का यूज़ किया जाता है। मैं आपको डायग्राम में दिखाऊंगा, आप चिंता ना करिए। फिर होता है टाइटल बार। सबसे ऊपर टाइटल बार ही होता है और टाइटल बार के लाइन में ही दोस्तों क्विक एक्सेस टूल बार होता है। अगले बार हम <clears throat> टाइटल बार में दोस्तों क्या होता है, इसमें डॉक्यूमेंट का नाम होता है, <clears throat> सॉरी दोस्तों इसमें नाम होता है, और क्या होता है जो आप यूज़ करते हैं एप्लीकेशन जैसे एम एस वर्ड है, पावर पॉइंट है, उसका भी नाम होता है, डॉक्यूमेंट का नाम होता है। उसके जस्ट नीचे आ जाइए दोस्तों, मेन्यू बार होता है। इसी से ज़्यादातर सवाल पूछे जा रहे हैं दोस्तों। इनमें काफ़ी सारे दोस्तों होते हैं, जैसे कि मेन्यू बार कंटेन करता है file, insert, page layout, formulas, data, review, view, help, search bar. तो दोस्तों सारी चीज़ें इन्हीं में होती हैं मेन्यू बार में। और इसमें सब बार डिपेंड होता है, जैसे कि फाइल में भी काफ़ी चीज़ें आती हैं, इंसर्ट में भी काफ़ी चीज़ें आती हैं, टेबल हो गया, पेज लेआउट में भी काफ़ी सारे लेआउट होते हैं, वेब लेआउट होते हैं, लाइन लेआउट होते हैं, बहुत सारे लेआउट होते हैं। ऐसे ही सारी चीज़ें दोस्तों चलती हैं। अब हम दोस्तों देखते हैं रिबन और टूल बार क्या होता है। दोस्तों मेन्यू बार के जस्ट नीचे ही रिबन टूल बार होता है। इनमें काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। रिबन में अगर दोस्तों पूछ लिया जाए क्या क्या होता है तो देखिए cut, copy, paste, bold, italic, जो भी हमको करना होगा, साइड करना होगा, बीच में लाना होगा, टाइम, डेट, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। मैं आपको अभी डायग्राम में दिखाऊंगा। फिर होता है दोस्तों, हम एक्सेल की बात कर रहे हैं, उसमें नेम बॉक्स होता है, जो आपके सेल जिस पे आप करंटली काम कर रहे होते हैं उसका नाम लिख के आता है। जैसे कि आप किसी कॉलम में काम कर रहे हो, ए कॉलम में, और फिफ्थ रो में काम कर रहे होंगे तो एड्रेस आपका नेम बॉक्स में ए फाइव लिख के आ जाएगा। दूसरे सेल पे जाएंगे तो नेम बॉक्स में वो नाम चेंज हो जाएगा सेल एड्रेस का। उसके बाद होता है फार्मूला बार। दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें जो भी हम फार्मूला एंटर करते हैं वो इस फार्मूला बार में दिखता है, जो कि स्टार्ट होता है एफ एक्स से। दोस्तों ये सफिक्स होता है, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। अब आप यहाँ से देखिए दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, मैंने बताया था पहले क्विक एक्सेस टूल बार होता है। ये देखिए यहाँ पर ये क्विक एक्सेस टूल बार है, ये टाइटल बार होता है, एक्सेल लिखा है, बुक वन लिखा है, ये नाम है डॉक्यूमेंट का जो भी आप सेव करेंगे।
अब इसके जस्ट नीचे ही दोस्तों आप देखे होंगे ये क्या है, ये मेन्यू बार है। मेन्यू बार में क्या होता है दोस्तों, इस मेन्यू बार में ही होम होता है, फाइल होता है, इंसर्ट होता है, page layout, formula, data, review, view, help, ये सारी चीज़ें दोस्तों प्रेजेंट होती हैं मेन्यू बार में। मैंने बताया था मेन्यू बार के नीचे ही आपको देखने को मिलता है दोस्तों रिबन या टूल बार। इसमें आप देखिए अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं, इसमें आप बहुत सी चीज़ें कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, कलरिंग कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको रिबन या टूल बार में दिखेगी। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है दोस्तों यहाँ से। उसके बाद आप देखिए ये आपका नेम बॉक्स है, फार्मूला बार है, जो भी फार्मूला आप इंसर्ट करेंगे वो यहाँ पर शो होगा। ये फाइल मेन्यू है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो मैंने सारी चीज़ें देखिए आपको दोस्तों बता दी है, बहुत ही आसान चीज़ें हैं, अब आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा। मैं आपको कंपेयर करके दिखा देता हूँ एम एस वर्ड को भी। अब एम एस वर्ड का देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर भी क्विक एक्सेस टूल बार होता है, सेम होता है लेफ्ट कॉर्नर पे। बीच में क्या होता है, सबसे ऊपर टाइटल और डॉक्यूमेंट का नाम होता है। नीचे ही आ जाइए मेन्यू बार होता है, यहाँ पर भी फाइल होता है, home, insert, design, layout, reference. और दोस्तों इसमें एक चीज़ ऐड हो जाती है एम एस वर्ड में, रेफरेंस, मेलिंग, दो चीज़ें दोस्तों ऐड हो जाती है। तो इसलिए अगर आपसे पूछ लिया जाए रेफरेंस और मेलिंग किस में होता है एम एस वर्ड में, तो मेन्यू बार में होता है। उसी के नीचे आ जाइए रिबन या टूल बार होता है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी जो वहाँ पर थी। सेम चीज़ें होती हैं, बस थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं। अगर आपने एक चीज़ समझ ली तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। दोस्तों ये पेज बॉर्डर्स होते हैं, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए ये पेज बॉर्डर्स होते हैं पेज के बॉर्डर को सेट करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों। अगर आपको इसकी PDF चाहिए है तो हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप रिवाइज़ कर लीजिएगा एक बार और एग्ज़ाम को अच्छे से दीजिएगा दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आपकी तैयारी बढ़िया हो गई होगी और आप एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म करेंगे। मेरी तरफ से दोस्तों आपको बेस्ट ऑफ लक है, एग्ज़ाम आपका अच्छा हो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, थैंक यू।